दोस्तों, क्या आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी कि SBI में अकाउंट है? अगर है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। वो इसलिए क्योंकि SBI के customers के साथ फ्रॉड का एक नया तरीका निकला है और इस फ्रॉड के नए तरीके के बारे में बात करने वाले हैं और आपको जानना बेहद जरूरी भी है, क्योंकि अगर आप नहीं जानते हैं तो हो सकता है कि आपका बड़ा नुकसान हो जाए और उस नुकसान के सामने आप सिर्फ हाथ मलते ही रह जाएं। और आज हम इसी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं कि दरअसल क्या कुछ है पूरा का पूरा मामला। तो चलिए बारी बारी से पूरी डिटेल में इस बारे में बात करते हैं। तो देखिए, आगे बढ़ने से पहले थोड़ा आप ये जान लीजिए कि फ्रॉड के कई सारे तरीके आजकल हमारे और आपके बीच मौजूद हैं और आए दिन फ्रॉड के कई सारे खबरें भी सुनने को मिलता है। कई बार बैंक अकाउंट से पैसे निकल जाते हैं, कई बार क्रेडिट कार्ड से फ्रॉड हो जाता है, कई बार लोगों को इनाम देने के चक्कर में फ्रॉड कर दिया जाता है, यानी कि फ्रॉड के कई सारे तरीके मार्केट में उपलब्ध हैं। और इन्हीं फ्रॉड के तरीकों के बीच एक और नया तरीका मार्केट में आ गया है और वो तरीका है एसएमएस के थ्रू लिंक भेज करके customers के साथ ठगी करना। जी हां, कैसे ठगी करना इसके बारे में तो हम आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले इसके बारे में जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ऑफिशियल Twitter हैंडल से ट्वीट करके अपने ग्राहकों को सतर्क किया है उसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। तो देखिए, SBI ने अभी से कुछ दिन पहले एक ट्वीट किया जिसमें लिखा कि क्या आपको इस तरह का कोई सर्वे संबंधित लिंक या मैसेज मिला है? सतर्क रहें और ऐसे फिशिंग लिंक पर व्यक्तिगत जानकारी साझा ना करें। साइबर अपराध को इस लिंक पर रिपोर्ट करें जो कि है cyber crime dot G O V dot in. जी हां, तो किसी भी तरह का सर्वे से रिलेटेड लिंक या फिर किसी भी तरह का KYC या फिर किसी भी तरह का इंफॉर्मेशन मांगने वाला मैसेज अगर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर आता है तो आप उसको इग्नोर करें। इसके साथ साथ आप cyber crime पर भी उसकी रिपोर्टिंग करें, कहिए तो कंप्लेंट करें, जैसा कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने ट्वीट करके जानकारी दी। ये खास करके स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहकों के लिए है, क्योंकि ये जो नया तरीका है, इस नए तरीके से SBI के ग्राहकों को चूना लगाने के लिए, कहिए तो ठगी करने के लिए डॉक्यूमेंट्स मांग लिए जाते हैं, KYC के नाम पर डॉक्यूमेंट्स मांग लिए जाते हैं। कई बार मोबाइल फोन भी इस तरीके से हैक किया जा चुका है। तो इसीलिए SBI ने ट्वीट करके यह जानकारी अपने ग्राहकों को दिया, क्योंकि फ्रॉड का यह तरीका नया है और बहुत कम लोगों को इसके बारे में पता है। अब बात करते हैं कि दरअसल लिंक पर क्लिक करने से क्या कुछ हो सकता है। तो देखिए, अगर आप एक यूट्यूबर हैं या यूट्यूबर नहीं भी हैं तो आप जान लीजिए कि लिंक के थ्रू बहुत सारे काम हो सकते हैं। कहिए तो आपके पूरे का पूरे डिवाइस को हैक किया जा सकता है अगर आप किसी अनवेरीफाइड लिंक पर क्लिक करते हैं तो। जैसे मान लीजिए कि आपको किसी ने मैसेज किया कि भाई ये आपके लिए बड़ा ही दमदार ऑफर SBI ने भेजा है, आप सिर्फ KYC कीजिए और ये ऑफर क्लेम कीजिए। अगर आप लिंक पर क्लिक करते हैं, आपसे कुछ डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं। डॉक्यूमेंट्स के नाम पर भी आज के डेट में बड़ा फ्रॉड हो रहा है कि आप उस लिंक पर क्लिक करके अपना डॉक्यूमेंट्स भेज देते हैं इस उम्मीद से कि मुझे वो इनाम मिल जाएगा, लेकिन आपको इनाम नहीं मिलता, आपका डॉक्यूमेंट्स उस फ्रॉड बंदे के हाथ लग जाता है और आपके उस डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करके आपके नाम से लोन लिया जा सकता है, आपके नाम से फाइनेंशियल धोखाधड़ी किया जा सकता है। इसके अलावा और भी बहुत सारे धोखाधड़ी आपके नाम से किया जा सकता है। इसीलिए SBI के साथ साथ rbi ने भी बहुत पहले इस बारे में जानकारी दिया था कि इस तरह के फ्रॉड से ज्यादा से ज्यादा बचे। इसके अलावा इससे पहले SBI ने फ्रॉड लोन ऐप के बारे में भी ट्वीट करके जानकारी दी थी। लिखा था कि be aware of fraudulent instant loan apps. Please do not click on unauthorized links or provide your details to an entity impersonating as an SBI or any other bank. Visit bank.sbi for all your financial needs. जी हाँ, तो अब से पहले इंस्टेंट लोन के नाम पर बहुत फ्रॉड हुए हैं और आज के डेट में भी हो रहे हैं और इसको लेकर के SBI ने भी बाजाबता ट्वीट करके लोगों को जानकारी दी थी कि किसी भी तरह के अनऑथराइज्ड लिंक पर क्लिक मत कीजिए और इंस्टेंट लोन के चक्कर में मत आइए, खास करके वैसा इंस्टेंट लोन ऐप जिसके बारे में ज्यादा जानकारी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल नहीं है। ठीक है, तो ये तो रही वो जानकारी जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने अपने ग्राहकों को ट्वीट करके बीच-बीच में सतर्क किया है और सतर्क करना कहिए तो ग्राहकों के फायदे के लिए है, फायदेमंद है। अब एक बात और मैं आपको बताता हूं कि अगर आपको इस तरह का कोई मैसेज, कोई इस तरह का लिंक अगर आपके मोबाइल फोन पर आए तो आप क्या करें। देखिए, आप तो इग्नोर करें ही करें, cyber crime पर रिपोर्ट तो करें ही, इसके साथ साथ आप अपनी तसल्ली के लिए चाहें तो अपने बैंक के कस्टमर केयर अधिकारी से बात करके एक बार कंफर्म कर सकते हैं कि ये जो मैसेज आया है दरअसल इसकी क्या सच्चाई है। तो आपको उस बैंक के कस्टमर केयर अधिकारी आपको इस बारे में पूरी जानकारी दे देते हैं। तो इससे जो है आप फ्रॉड से बच जाते हैं, कहिए तो फ्रॉड होने से बच जाते हैं। ठीक है, तो यही सारी जानकारी थी खास करके उन लोगों के लिए जो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के ग्राहक है, कहिए तो customers है, चाहे तो वो अन्य लोग जो अदर बैंक के भी ग्राहक है, अगर उन्हें भी इस तरह का कोई लिंक उनके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर प्राप्त हो तो वो भी इसी तरह का कार्य करे कि भाई cyber crime को रिपोर्ट करें और अपने बैंक के कस्टमर केयर अधिकारी से बात करके एक बार उस एसएमएस या मैसेज के बारे में पुष्टि कर लें कि वो कितनी सही है और कितना गलत है, आपको पता चल जाएगा। तो बस यही कुछ था आज के इस वीडियो में। इससे रिलेटेड अगर कोई सवाल हो, क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा लोग साथ शेयर करें और इसी तरह के वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें।